सो हेलो गाइस, स्वागत है आपका अपने students empire में। तो गाइस आज से हम लोग करने वाले हैं Science Class 10 के एक्सरसाइज के सॉल्यूशन। आपका फिजिक्स का तो सॉल्यूशन चल ही रहा है, आज से हम लोग स्टार्ट करेंगे उसके केमिस्ट्री का सॉल्यूशन। तो सबसे पहला हमारा जो चैप्टर है वो है Chemical Reactions and Equation. तो चलिए उसको देखते हैं, उसके एक्सरसाइज के सॉल्यूशन को समझते हैं। आपको पूरा वीडियो अच्छे से समझ में आएगा, जो भी हम आपको बताएंगे बिल्कुल बहुत ही अच्छे तरह से समझ में आने वाला है, इसलिए वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, कोई डाउट आ जाता है ऐसा कमेंट सेक्शन में लिख कर जरूर बताना। तो एक्सरसाइज के सॉल्यूशन में हमारा सब इसमें जो पहला तीन क्वेश्चन दिया हुआ है वो एमसीक्यू है, तो उसको भी समझेंगे इसमें बेसिकली करना क्या है। तो पहला क्वेश्चन स्क्रीन पे दिख रहा होगा कि which of the statements about the reaction below are incorrect. तो बेसिकली इनकरेक्ट स्टेटमेंट हमें बताना है। तो जो यहाँ पर दिया हुआ है पहला क्वेश्चन में, तो उसका इक्वेशन को एक बार हम लिख लेते हैं। लेड ऑक्साइड प्लस कार्बन का जो दिया हुआ है यहाँ पे बन रहा है लेड प्लस सी ओ टू। तो देखो option A lead is getting reduced, option B carbon dioxide is getting oxidised, option C carbon is getting oxidised, option D lead oxide is getting reduced. तो बेसिकली इनकरेक्ट बताना है, ध्यान में रखना। तो पहला अगर देखोगे तो इसमें दे रहा है कि लीड इज गेटिंग रिड्यूस्ड, जबकि यहाँ पर क्या है, लीड कहाँ है, यहाँ पर है लीड ऑक्साइड, ये रिड्यूस्ड हो रहा है, तो ये तो गलत हो गया। बी में देखो carbon dioxide is getting reduced oxidised, तो कार्बन डाइऑक्साइड जो हमारा यहाँ कार्बन है और ये कार्बन ऑक्सीडाइज्ड हो रहा है, यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड, तो ये भी गलत, उल्टा लिख दिया स्टेटमेंट। यानी कि सी में देखो क्या दिया हुआ है कि कार्बन इज गेटिंग ऑक्सीडाइज, ये सही है, और डी में दिया है lead oxide, oxy, lead oxide is getting reduced, तो ये दोनों सही है सी और डी, लेकिन गलत है कौन कौन, ए और बी हमारा क्या है गलत है, यानी कि हमारा ए और बी रॉन्ग है। अब क्यों, यहाँ पर देखो ये हमारा देख रहा होगा बेसिकली यहाँ से रिमूवल ऑफ ऑक्सीजन हो रहा है, तो ये रिड्यूस्ड हो रहा है और ये ऑक्सीडाइज्ड हो रहा है कार्बन, तो स्टेटमेंट ही गलत लिख दिया था। यानी कि इसका जो ऑप्शन वन ए और बी, जो ए में दिया हुआ है ए एंड बी, ये हमारा क्या होगा, इनकरेक्ट स्टेटमेंट है, यानी कि ऑप्शन ए ये सही है हमारा वन नंबर। अब क्वेश्चन नंबर टू को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर टू में हमारा कहा गया है, एक देखो एक इक्वेशन दिया हुआ है कि F E two O three ferric oxide plus balance भी क्या हुआ है aluminium A L two O three दे रहा है, A L two O three plus two F E. तो इसमें पूछ रहा है कि the above reaction is an example of, तो पहला में दिया है कि कॉम्बिनेशन रिएक्शन, बी में डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन, सी में डिकम्पोजिशन रिएक्शन, डी में डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। तो देखो कॉम्बिनेशन रिएक्शन क्या होता है, दो कुछ जुट के यहाँ पर बनाता है, ए प्लस बी होने के बाद वो कुछ ए बी देता है, कॉम्बाइन होता है, जैसा कि नाम से सजेस्ट किया जा रहा है कॉम्बिनेशन। तो ये तो हो नहीं रहा, तो चलो ये ख़त्म।
बी में डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन, इसमें देखोगे कि एक हमने आपको बताया होगा कभी, ये तो पहला वीडियो है ना, तो हमने कब बताया होगा एक्सरसाइज का तो सॉल्यूशन है, ये एक्सरसाइज तो हमने अपने चैनल पे पढ़ाया था, जिसका लिंक तुमको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा। तो इसमें बोल रहा है कि डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन, तो डबल डिस्प्लेसमेंट में क्या होता है, आयन का एक्सचेंज होता है, ठीक है, तो उसमें आयन का बेसिकली एक्सचेंज होता है, तो यहाँ पर वैसा कुछ हो नहीं रहा। और सी में हमारा जो है डीकम्पोजिशन रिएक्शन, तो ये भी देखो डीकम्पोजिशन क्या होता है, डीकम्पोजिशन में एक प्रोडक्ट को इधर कंपाउंड दिया रहेगा ए बी सी, और उसको जनरली हीट या कुछ करने के बाद वो टूटता है, ए बी प्लस सी ऐसे कुछ, या तो A plus B plus C, इस तरह कुछ टूटेगा प्रोडक्ट साइड में, तो वो भी नहीं हो रहा है, यानी कि यहाँ हो रहा है displacement reaction, D number is the correct answer. Displaced हो रहा है। अब यहाँ पर देखो कैसे, तो इसमें तुम देखोगे एक डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन का हमने ट्रिक भी बताया था, छोड़ो उसको रहने देते हैं। तो इसमें जो मोर रिएक्टिव एलिमेंट है वो क्या कर रहा है, उसको डिस्प्लेस कर रहा है। जैसे यहाँ पर देखो डिस्प्लेस, ये रिएक्टिविटी सीरीज अगर तुमको पता होगा ना तो ये सब क्वेश्चन आराम से सॉल्व कर सकते हो। तो उसका कुछ होता है, ये इसका सीरीज होता है, ये चलो और भी ऐसे ऐसे रहता है, ये हम आपको किसी वीडियो में बताएंगे कि इसको कैसे याद कीजिएगा, ट्रिक है इसका, एक बार में याद हो जाएगा। तो देखो यहाँ पर एल्युमिनियम आ रहा है, कहाँ पर देखो इसके ऊपर है ना, आयरन के ऊपर, तो यानी कि ये इसको डिस्प्लेस कर रहा है, और देखो आयरन क्या हो रहा है, अलग हो रहा है। ये हमने रखा है इसको इंक्रीजिंग ऑर्डर में है, ठीक है ना, मतलब ऊपर वाला मोस्ट रिएक्टिव है पोटासियम, सोडियम, कैल्शियम, मैग्नीशियम, जैसे जैसे नीचे जाओगे उसका रिएक्टिविटी घटता है, डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन में ऐसा होता है, ठीक है। तो इसका क्या हुआ, D is the correct answer, ये डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन को शो कर रहा है। अब क्वेश्चन नंबर थ्री को देखते हैं, जो लास्ट क्वेश्चन इसमें एमसीक्यू का, बहुत इंपॉर्टेंट, और हम कॉन्सेप्ट भी आपको बताते जा रहे हैं ताकि कभी भी कहीं भी बैठो एग्जाम में, कॉम्पिटिटिव एग्जाम भी दो तो वहाँ भी तुम्हारा आराम से सॉल्यूशन हो पाए, ऐसा नहीं कि रट लेना है सिर्फ। तो क्वेश्चन नंबर थ्री बोलता है what happens when dilute hydrochloric acid is added to iron filings, tick the correct answer. तो ए में दिया हुआ है कि hydrogen gas and iron chloride are produced. चलो पहले निकाल ही लेते हैं, ऑप्शन तुमको दिख ही रहा होगा तो सीधे निकालते हैं ना। बोलता है what happens when dilute hydrochloric acid किसमें ऐड कर रहे हैं, आयरन फिलिंग्स, यानी आयरन में हम लोग ऐड करने वाले हैं क्या। तो चलो बेसिकली पहले हमारा एच सी एल है जो डाइल्यूट है, इसमें हम लोग एफ ई को ऐड कर रहे हैं, ठीक है। बेसिकली तुमको ये इक्वेशन इस तरह मिलता है देखने को, है कि नहीं, लेकिन हम क्वेश्चन के साथ चल रहे हैं और तुमको बता रहे हैं कि क्या होने वाला है। इसको मिटा देते हैं, दिख रहा होगा, ये बनाएगा कुछ F E C L two और क्या निकलेगा, हाइड्रोजन गैस। कुछ नज़र आ रहा है यहाँ से।
ऑप्शन हमारा कौन सा सही है, hydrogen gas and iron chloride are produce. Yes, A number हमारा सही हो गया, बाकी बात सारा रॉन्ग। तो आशा करता हूँ ये तीनों जो क्वेश्चन के कॉन्सेप्ट थे उसको भी हमने डिस्कस किया, इसलिए वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो अपने दोस्तों के साथ। चैनल पहली बार आया सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन प्रेस कर नोटिफिकेशन ऑन रखो, क्योंकि यहाँ पर आप डेली के डेली केमिस्ट्री का भी वीडियोस आएगा और सारा एक्सरसाइज का सॉल्यूशन वन बाय वन आएगा। और अगर कुछ ऐसा इंपॉर्टेंट आपको कोई अदर चैप्टर का भी सॉल्यूशन चाहिए कमेंट सेक्शन में लिख कर बताना। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए tata bye bye, have a nice day, thank you, take care.